हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में मैं बात करूंगी आप लोगों के साथ कि PoP ARt क्या होती है। आपने क्या सुना है कभी PoP ARt के बारे में? इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि PoP ARt क्या होती है और साथ में हम यहाँ पर एक tutorial भी मैं आपको बताऊंगी छोटा सा, जिसमें आप समझ पाएंगे और सीख पाएंगे मेरे साथ। अगर आप beginner हैं PoP ARt के लिए तो डेफिनेटली ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। ठीक है, ज़्यादातर PoP ARt जो सुनने को मिलता है वो मिलता है जब हमको स्कूल का कोई प्रोजेक्ट मिलता है PoP ARt बनाने के लिए, तो हमको लगता है हम सर्च करते हैं कि PoP ARt बनाना है और हम बना के लेके जाते हैं स्कूल में, है ना। या तो उसके लिए हमारे लिए हेल्पफुल रहता है, या फिर इलेवन ट्वेल्थ की जो फाइन आर्ट क्लासेस होती है उसके अंदर मैंने अक्सर देखा है कि PoP ARt के रिगार्डिंग आपको फाइव शीट्स सबमिट करनी रहती है। ठीक है, तो वहां भी आपको बहुत ज्यादा जरूरत होती है PoP ARt की। तो आ, समझ लेते हैं, देख लेते हैं, क्योंकि अक्सर PoP ARt को हमने देखा है वॉल्स वगैरह के पे बने हुए बहुत ही ब्यूटीफुल लगती हैं PoP ARt बनी हुई वॉल्स वगैरह पर, और स्कूल के अंदर भी जब भी कोई प्रोजेक्ट अगर हमको सबमिट करना होता है तो डेफिनेटली वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल निकल के बाहर आता है। ठीक है, तो अगर आप beginner हैं, समझना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं मेरे साथ कि PoP ARt क्या होती है, तो जल्दी से चलिए शुरू कर लेते हैं और सीख लेते हैं एक बार और समझ लेते हैं।
तो चलिए इस वीडियो के अंदर हम समझेंगे कि PoP ARt क्या होती है और इस वाली PoP ARt की painting का tutorial मैं आप लोगों को explain करती चली जाऊंगी और बना के भी दिखाने वाली हूँ। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट तो पहले मटेरियल जान लेते हैं। यहाँ पर शीट पे मैं आपको explain करूंगी, मास्किंग टेप यहाँ पे हम लगाएंगे, ओके, और PoP ARt के बारे में मैं आपको explain करती चली जाऊंगी। तो सबसे पहले मास्किंग टेप लगा लेते हैं। अगर कैनवस पे करते हैं हम काम तो भी मुझे पर्सनली मास्किंग टेप लगाना बहुत पसंद है बॉर्डर के लिए, तो ये अपनी पर्सनल प्रेफरेंस है। ठीक है, शीट के ऊपर अगर आप करना चाहते हैं तो भी। तो पहले मैंने यहाँ पर स्केच ड्रॉ करा था और उसके बाद मैंने उस स्केच को अपने जो कैनवस शीट्स है उसके ऊपर ट्रेस किया, क्योंकि इतना एक्यूरेट नहीं आ पाता है जब आप डायरेक्टली उसको कैनवस शीट्स के ऊपर ड्रॉ करते हो तो। ठीक है, तो नॉर्मल सिंपल पेपर पे ड्रॉ करना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ज़्यादा अच्छा रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फ्लैट ब्रश की ज़रूरत रहेगी हमको, एंगल ब्रश भी ले सकते हैं, फ्लैट ब्रश भी ले सकते हैं। सबसे पहले बैकग्राउंड बनाएंगे, तो बैकग्राउंड के लिए हम यहाँ पर पैलेट यूज़ करेंगे। शेड्स जो है यहाँ पर हम यूज़ करेंगे मैजेंटा के शेड्स, ओके, डार्क और लाइट दोनों शेड्स यहाँ ले लेते हैं और इस इसका बैकग्राउंड हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। देखिए PoP ARt के बारे में अगर हम बात करें तो PoP ARt के अंदर बहुत ही ब्राइट शेड्स यूज किए हुए होते हैं, एक चीज तो। ठीक है, तो यहाँ पर बैकग्राउंड बना लेंगे हम। PoP ARt जो है एक यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर uh, एक मूवमेंट हुआ था, आर्ट मूवमेंट, उसके थ्रू निकल के आई थी PoP ARt. ओके, और रिचर्ड रिचर्ड हैमिल्टन थे ब्रिटिश आर्टिस्ट, 1950 में उन्होंने इंट्रोड्यूस करी थी इसको। अच्छा, काम क्या आती है PoP ARt? ज़्यादातर PoP ARt एडवर्टाइजमेंट्स के काम आती है और कॉमिक बुक्स में PoP ARt बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। और अक्सर जो PoP ARt आर्टिस्ट होते हैं उनको कॉमिक बुक के अंदर आर्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो एक PoP ARt करना भी अपने आप में देखा जाए तो एक कंप्लीट फील्ड है। अगर आप PoP ARt करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं, ये अपने आप में एक कंप्लीट फील्ड है। तो PoP ARt के जो होते हैं मटेरियल की अगर हम बात करें तो मटेरियल आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए कहीं कहीं मेंशन नहीं है कि आपको एक्रेलिक पेंट्स के अंदर ही काम करना है या पोस्टर कलर में ही काम करना है या फिर वाटर कलर में भी काम करना है। ज़्यादातर जो प्रोजेक्ट्स वगैरह बनते हैं स्कूल के रिगार्डिंग बात कर रही हूँ मैं, तो उसमें अक्सर पोस्टर कलर के अंदर स्टूडेंट्स जो है PoP ARt के पोस्टर्स बना के लेके जाते हैं। और एक्रेलिक पेंट्स आप यूज कर सकते हैं वॉल पर, तो कभी भी अगर वॉल पर आपको PoP ARt करने का मौका मिलता है तो डेफिनेटली आपको एक्रेलिक पेंट्स यूज करने चाहिए। ये बहुत ज़्यादा मतलब सो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि कभी भी वॉल पर अगर आप पेंटिंग करते हैं, PoP ARt बनाते हैं तो एक्रेलिक पेंट्स यूज करेंगे, ठीक है। अगर चार्ट पेपर वगैरह पे बना के लेके जाना है तो पोस्टर कलर पेंट्स यूज कर सकते हैं या वाटर कलर पेंट्स भी यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने हल्का सा लाइट टोन दे दिया है, वाइट ऐड करा है अभी हमने, और उसके यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड के अंदर यहाँ पर हमने थोड़े से स्ट्रोक्स लगाए हैं। स्ट्रोक्स का जो मूवमेंट रहेगा कॉन्टोर मूवमेंट रहेगा, और ब्रश जो यहाँ हम यूज करेंगे वो रहे, ब्रश हम यूज करेंगे एंगल ब्रश। ओके, तो पैलेट यहाँ पर पेपर पैलेट यूज कर रही हूँ मैं। अक्सर मैं अपने वीडियोस में बोलती चली बोलती आई हूँ आप लोगों को कि एक्रेलिक पेंट्स कभी भी मैं करती हूँ तो पर्सनली मैं पे, पेपर पैलेट्स को यूज करना बहुत पसंद करती हूँ। डार्क यहाँ पर जो हमको शेडो देना है उसके लिए हमने उसी टोन के अंदर हल्का सा ब्लू ऐड किया है और उसका हमने डार्क शेडोज अप्लाई करा है। PoP ARt जो होता है एक कॉम्बिनेशन होता है शेडोज का, डार्क और लाइट वैल्यूज का, लेकिन जो डार्क और लाइट वैल्यूज का डिफरेंस होता है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलता है PoP ARt में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका जीन्स है, ये जो गर्ल का, इसको हम ब्लू कलर से कर लेते हैं, कोबाल्ट ब्लू और व्हाइट लिया है हमने यहाँ पर। हल्का सा डार्क टोन लगाएंगे। अब जैसे कि मैंने अभी अभी बात करी आप लोगों से कि डार्क टोन्स को जब भी, भी अप्लाई करते हैं PoP ARt में या लाइट टोन्स को अप्लाई करते हैं कॉम्बिनेशन के अंदर, तब आपको लाइट और डार्क टोन के अंदर काफी ज्यादा नंबर्स का डिफरेंस देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पर आप देख पाएंगे लाइट टोन जो हमने यूज करा है वो काफी लाइट शेड यूज करा है और डार्क टोन जो हमने यूज करा है वो काफी ज्यादा डार्क टोन यूज करा है। यूजुअली जब हम एक्रेलिक पेंट्स करते हैं और हम वैल्यूज ऐड करते हैं हमारी पेंटिंग के अंदर तो ये वाली टेक्निक हम यूज नहीं करते हैं। तो स्पेशली ये टेक्निक केवल PoP ARt के लिए ही बनी हुई होती है, जहां पर आप डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के शेड्स को यूज कर सकते हैं अपनी पेंटिंग के अंदर। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना आपको।
देखिए, बिना समझे तो आप आज तक आपने बहुत PoP ARt बनाई होंगी, हो सकता है, या कभी आप कोई प्रोजेक्ट करके भी लेकर गए हो, या हो सकता है आप बिल्कुल ही beginner हो और आपने इस वीडियो को क्लिक करा है PoP ARt के लिए, है ना। लेकिन क्या आपने समझ कर कभी PoP ARt, अब अब की बार जब आप समझ के PoP ARt बनाएंगे तो आपका जो PoP ARt बनाने का मतलब एक आपका जो उसका उसको बनाने का नजरिया होगा वही बहुत डिफरेंट होगा, मैं ऐसे मानती हूँ। क्योंकि मेरा अक्सर ये मानना है कि जब भी हम कोई काम समझ के करते हैं, जब भी हम पेंटिंग है, ड्राइंग है, स्केचिंग है, इन चीज़ों को समझ के करते हैं तो हम जल्दी सीखते हैं और हम ज़्यादा अच्छे से सीखते हैं और हरदम के लिए सीखते हैं। वो चीज़ें हम इजीली भूल नहीं सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, ये गर्ल जो है बुलेट पे बैठी हुई है और इसी वजह से मैंने ये डिज़ाइन चॉइस किया एक्चुअली। तो यहाँ पर बुलेट है ये और बाइक, ओके, और यहाँ पर ग्रे शेड अप्लाई कर लेते हैं सबसे पहले हम, और उसके बाद हम वाइट के स्ट्रोक्स लगा लेते हैं। स्ट्रोक्स जो रहेंगे वो उसके मूवमेंट कॉन्टोर रहेंगे, ब्रश से डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं और कंफर्टेबल नहीं है तो पेंसिल से ड्रॉ करके और फिर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा beginner हैं तो पेंसिल का यूज़ करिए हर बार, ठीक है। यहाँ पर शर्ट बना लेते हैं हम जो गर्ल ने पहन रखा है, रेड लेंगे हम उसके लिए शेड, और यहाँ पर रेड के साथ कॉम्बिनेशन में हम ब्लैक ले लेंगे। तो ज़्यादातर जो PoP ARt होती है वो एक इमेजिनरी पेंटिंग है देखा जाए तो, है ना। और इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स भी आ गए हैं फ़ोन के अंदर। अगर आप देखें तो सिंपल सी कोई आप फोटोग्राफ क्लिक करिए और उसको आप चेंज कर सकते हैं PoP ARt के अंदर ऐप्स के थ्रू, और फिर आप पेंटिंग को बना सकते हैं। तो ये बहुत आसान तरीका होता है। स्टूडेंट्स को मैं अक्सर यही तरीका बताती हूँ जब उनको PoP ARt बनाने के लिए मेरे पास प्रोजेक्ट्स लेके आते हैं वो, तो ये बहुत आसान तरीका है। आप आराम से कोई भी फोटोग्राफ को PoP ARt के जो कलर्स है उसमें विजुअलाइज कलर्स के अंदर आप ऐप के थ्रू चेंज कर सकते हो और आराम से आप बना सकते हो PoP ARt. ओके, तो ये बहुत आसान तरीका मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया जो अक्सर आ, मैं यूज़ करती हूँ अपने स्टूडेंट्स के साथ। ओके, तो यहाँ पर देखिए ब्लैक ले लिया हमने, ब्लैक से हम यहाँ पर राउंड ब्रश लिया है हमने। राउंड ब्रश का नंबर यहाँ पर फोर यूज़ कर रही हूँ मैं। अगर आप कंफर्टेबल नहीं है फोर नंबर से तो आप नंबर टू यूज़ करिए, नंबर ज़ीरो यूज़ करिए, ठीक है, डिटेलिंग के लिए, आ, क्योंकि इस वाली पेंटिंग के अंदर डिटेलिंग वर्क थोड़ा ज़्यादा है। वैसे यूजुअली अगर हम काम करते हैं पॉप आउट PoP ARt पर तो मोटा मोटा काम होता है देखा जाए तो, कभी भी इतना ज़्यादा डिटेलिंग का काम नहीं होता है। बट पर्सनली मुझे ये पेंटिंग बहुत पसंद आई तो मैंने ये वाला डिज़ाइन चॉइस किया। ओके, तो यहाँ पर देखिए बाइक बना लेते हैं। बाइक के लिए हमने ब्लैक यूज़ करा है, वाइट यूज़ करा है और डिटेलिंग दे देते हैं हम राउंड ब्रश से।
तो इस तरह से हमारी ये पेंटिंग कंप्लीट हो जाएगी। अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ मैं डेली के अपडेट्स देती रहती हूँ पेंटिंग के रिगार्डिंग, जो भी पेंटिंग्स चल रही होती हैं उसके रिगार्डिंग, या जो भी पेंटिंग्स मैं क्लासेस में सिखाती हूँ उसके रिगार्डिंग मैं वहाँ पर काफ़ी रूटीन में अपलोड्स डालती रहती हूँ। अपडेट्स वहाँ पर आपको बहुत ही रेगुलर मिलेंगे। ओके, तो यहाँ पर ग्रे ले लेते हैं हम। और इसके अलावा अगर आप टेलीग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं मुझे तो उसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक है, नीचे चेक करके उस पर भी फॉलो कर सकते हैं आप। ऑनलाइन पेंटिंग क्लासेस में इंटरेस्टेड हैं, बिगनर हैं और अपनी स्किल्स को आप अलग-अलग लेवल पर पहुंचाना चाहते हैं तो definitely online painting classes available हैं आप लोगों के लिए, जहां आप घर बैठे-बैठे सीख सकते हैं मेरे साथ और मेरी पर्सनल गाइडलाइन के अंदर आप अपनी स्किल्स को बहुत ही अच्छे लेवल के ऊपर लेके जा सकते हैं। ठीक है, तो उसके रिगार्डिंग अगर आप बात करना चाहते हैं मुझसे तो व्हाट्सएप कर सकते हैं, केवल आप व्हाट्सएप करिए, मैं आपको डिटेल्स शेयर कर दूंगी। ओके, और उसके बाद आप ऑनलाइन पेंटिंग क्लासेस के अंदर आ, इन, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप इन्वॉल्व हो सकते हैं। यहाँ पर ब्लैक ले लेते हैं सबसे पहले और फिर वाइट लगा देते हैं। ठीक है, एक्रेलिक पेंट्स की खास बात क्या होती है, एक्रेलिक पेंट्स की मेरे को सबसे अच्छी बात ये लगती है एक्रेलिक पेंट्स की कि बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं और उसके ऊपर हम लेयर्स में काम कर सकते हैं, हमको वेट नहीं करना पड़ता है ना। तो एक बार काफ़ी समय पहले मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी आई थी कॉमिक बुक के अंदर आ, जो है मुझे बना के कुछ देने थे कैरेक्टर्स, तो उसके लिए मैंने जो यूज़ करे थे वो pop art technique ही यूज़ करी थी। तो इसलिए कभी भी pop art करती हूँ मैं तो मुझे पर्सनली वो वाला इंसिडेंट ज़रूर याद आता है। तभी आप लोगों को मैंने बोला कि pop art अपने आप में एक कंप्लीट आर्ट है, आप चाहें तो अपनी इस आर्ट को बहुत अच्छे लेवल के ऊपर भी ले जा सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर एडवर्टाइजमेंट्स में और कॉमिक बुक्स वगैरह के अंदर ये बहुत ज़्यादा काम आती है। तो जब भी कस्टमाइज़ काम करना है आपको किसी के थ्रू, तो आप डेफिनेटली इसके ऊपर अपना काम कर सकते हैं और इस स्किल को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, ब्लैक ले लेते हैं अब हम यहाँ पर ब्लैक लेके और वाइट के आउटलाइन लगा देते हैं। देखिए यहाँ पर पोर्ट्रेट पिंक यूज़ करूंगी मैं स्किन के लिए। अच्छा, pop, pop art में जब भी हम स्किन्स पर काम करते हैं, स्किन के टोन्स पर काम करते हैं, तभी भी आपको काफ़ी ज़्यादा वैल्यूज़ के अंदर डिफरेंस देखने को मिलेगा। कभी भी ऐसा नहीं है जो हम रियलिज्म में काम करते हैं या दूसरी पेंटिंग्स पे हम काम करते हैं स्किन के रिगार्डिंग, तो हमको बहुत कम वैल्यू डिफरेंस देना होता है। ओके, लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है, इसमें आपको आप बहुत ज़्यादा डिफरेंस आराम से आप यहाँ शो कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर जो फर्स्ट लेयर लगा दी है वो पोर्ट्रेट पिंक की अप्लाई करिए और उसके बाद उसके अंदर हल्का सा डार्क टोन लगाने के लिए येलो ऑकर यूज़ कर लेंगे और उससे थोड़ा डार्क अगर हमको ऐड करना है तो हम बर्न सियाना ऐड कर लेंगे। ठीक है, तो ये बहुत आसान तरीका है और बहुत ही ब्यूटीफुल और इजी है ये पेंटिंग। डेफिनेटली आप बना सकते हैं। अगर आप अपना वर्क मुझे दिखाना चाहते हैं बनाकर तो आप मुझे टैग करिए पिक्चर के ऊपर। इंस्टाग्राम का नीचे लिंक मिलेगा आपको, इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर आप मुझे टैग कर सकते हैं अपनी फ़ोटो के ऊपर, तो वहाँ से मैं आपका वर्क देख पाऊँगी। देखिए यहाँ पर हल्का सा डार्क टोन जब हमको ऐड करना है तो हमने बर्न सियाना यूज़ किया है। ठीक है, तो यहाँ डार्क टोन से हमने जो फीचर्स है उसकी वैल्यूज ऐड कर दी है वहाँ पर। ओके, तो बहुत आसान है ना। देखिए कितनी सुंदर और आसान बनके यहाँ पर रेडी हो गई PoP ARt. और डेफिनेटली अगर आपका कोई एक्सपीरियंस है PoP ARt के रिगार्डिंग तो मुझे आप नीचे कमेंट बॉक्स में ऐड कर सकते हैं। और समझ में आया होगा वीडियो, उम्मीद करती हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहे। और यहाँ पर हमने ब्लैक ले लिया है उसके गॉगल्स के लिए और हल्का सा ब्लैक का टोन हमने यहाँ पर शेडोज़ के अंदर भी हम अप्लाई कर लेंगे। ओके, यहाँ पर लिप्स के लिए पिंक यूज़ किया है हमने और यहाँ पर हल्का सा फेस का जो है एक बार शेप प्रॉपर कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए बन के रेडी हो गई। कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, कोई शेडिंग नहीं है, कोई ब्लेंडिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है। आपको डायरेक्टली शेड्स अप्लाई करने हैं, डिफरेंट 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 वैल्यूज़ को समझना है और PoP ARt बनानी है, है ना। तो है ना बहुत आसान। चलिए अब आप अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिएगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, लाइक बटन ज़रूर दबाइएगा। और डेफिनेटली मैं एक फर्स्ट टाइम अगर आए हैं चैनल पर तो चैनल को विजिट करके ज़रूर जाइए। चैनल बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल बनाने की कोशिश करी है मैंने बिगनर्स के लिए, जहाँ पर सभी तरह की बिगनर नॉलेज मैंने अवेलेबल करा रखी है, acrylic painting के रिगार्डिंग, ऑयल पेंटिंग के regarding, water colour, poster colour, सभी के रिगार्डिंग। ठीक है, thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट।